Hello friends, welcome to Indian Study. Indian Study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए GK का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपी जेल वार्डर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चंस भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज दोस्तों 500 लाइक तक जरूर पहुंचाइएगा वीडियो को, क्योंकि आपका एक लाइक he मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन देता है। अगर आप लाइक करोगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, तो प्लीज़ दोस्तों लाइक जरूर कीजिएगा। पहला क्वेश्चन, सूफी संत मखदूम सरफुद्दीन मनेरी का संबंध किस संप्रदाय से है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, फिरदौसी संप्रदाय से। चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सरफुद्दीन अहमद मखदूम याहना मनेरी फिरदौसी सिलसिले के प्रथम सूफी थे, इस बात को ध्यान रखना। हालांकि ऐसे क्वेश्चंस बहुत कम पूछे जाएंगे, लेकिन अब सेट पेपर में आ गया तो कोई बात नहीं, देख लो। सिकंदर के आक्रमण के समय मगध में किस वंश का शासन था? जल्दी बताओ। सिकंदर के आक्रमण के समय मगध में किस वंश के संस, आ, का शासन था? तो आपका सही आंसर हो जाएगा नंद वंश। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किस शासक ने प्रारंभ किया? जल्दी बताओ। सांकेतिक मुद्रा, जल्दी बताओ। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक। और इस शासक को दिल्ली सल्तनत का बुद्धिमान मूर्ख शासक भी कहा जाता है। तो चौथा ऑप्शन से यहां पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि प्रथम बार जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष किस वर्ष चुने गए? जल्दी बताओ। प्रथम बार जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष किस वर्ष चुने गए? तो आपका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनतीस, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ब्रिटिश शासन के विरुद्ध कांग्रेस ने किस वर्ष असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया? जल्दी बताओ। देखो, तीन ही आंदोलन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पूछे जाते हैं, असहयोग, सविनय अवज्ञा, दांडी मार्च तो सविनय अवज्ञा के समय ही स्टार्ट हुआ था, और भारत छोड़ो आंदोलन। तो भारत छोड़ो आंदोलन 1942, सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 और असहयोग बचा तो ये 1920, पहला ऑप्शन करेक्ट। मैकमोहन रेखा, ये क्वेश्चंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि भारत और चीन के बीच अभी क्या चल रहा है आप सभी लोग जानते हैं, बताने की जरूरत नहीं है, इसलिए ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। और ये क्वेश्चंस मैं मतलब गट्स फीलिंग आ रही कि ये क्वेश्चंस जरूर आपको एग्जाम में मिलेगा। तो मैकमोहन रेखा भारत और चाइना के बीच है। चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला ताप्ती तथा किस नदी के बीच स्थित है? जल्दी बताओ। सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला ताप्ती तथा किस नदी के बीच स्थित है? तो सही आंसर हो जाएगा नर्मदा। या आप ये कह लो कि एक तरफ है आपकी सतपुड़ा और एक तरफ है आपकी विंध्याचल, बीच से गुजरती है आपकी कौन सी? नर्मदा, और यहाँ पर हो जाएगी आपकी ताप्ती। तो यहाँ आपसे ये वाला पूछा है, इन दोनों के बीच वाला, तो ठीक है, कोई बात नहीं। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? देखो लेटेस्ट है, और इसमें कहीं कहीं आपको 8848 मिलेगा और कहीं कहीं 8850 मिलेगा, लेकिन लेटेस्ट आंकड़ों के अनुसार देखें तो 8850 मीटर ही है। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। चीन की संसद क्या कहलाती है? याद कर लो, पता है, क्योंकि चाइना से जितने भी क्वेश्चंस बनेंगे इंपॉर्टेंट, वो सभी आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट होंगे। तो चीन की संसद का नाम है नेशनल पीपल कांग्रेस, यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट। नेहरू किस समय तक प्रधानमंत्री थे, यानी कि किस वर्ष तक प्रधानमंत्री बने रहे नेहरू जी? तो कब तक बने रहे थे ये? 1964 तक बने रहे थे प्रधानमंत्री भारत के। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस व्यक्ति ने लोकसभा चुनाव में सबसे ज्यादा वोटों से जीतने का विश्व रिकॉर्ड कायम किया? जल्दी बताओ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि विश्व रिकॉर्ड बन गया इसलिए। तो रामविलास पासवान, पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और अभी हाल ही में इनका देहांत भी हो गया, आप सभी लोग जानते हैं, है ना, तो इस बात को भी ध्यान रखना। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि अभी हाल ही में इनका देहांत भी हुआ। तो मैं बोल तो रहा हूँ कि आपको ऐसा ही सेट पेपर लेकर के नहीं आ जाऊंगा कि छापा और आपके सामने आ गया। क्वेश्चंस ऐसे लेके आऊंगा कि आपको अंदर से फीलिंग आएगी कि हाँ ये क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। और जब आपको अंदर से फीलिंग आ रही तो मुझे भी अंदर से फीलिंग आनी चाहिए कि नहीं आप लोग लाइक जरूर करोगे। तो 500 लाइक का ही तो टारगेट है, तो प्लीज़ कीजिएगा पूरा। किस लेखक ने जासूसी पात्र पायरेट की रचना की? जल्दी बताओ। तो किस लेखक ने की? तो ये की आपकी क्रिस्टी ने। दूसरा ऑप्शंस बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चंस के गति का अध्ययन क्या कहलाता है? गति के अध्ययन को क्या कहते हैं? जल्दी बताओ। तो गति के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? काइनेमेटिक्स, यानी कि इस क्वेश्चंस का दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। इसका हिंदी में नाम होता है शुद्ध गति की, गति विज्ञान का भाग होता है ये, ध्यान रखना। क्वांटम सिद्धांत का सुझाव किसने दिया था? तो क्वांटम सिद्धांत की जो थ्योरी है ये दी थी आपकी मैक्स प्लांक ने। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। वह यंत्र जो अत्यधिक तापक्रम मापता है, यानी कि बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर माप सकता है, उसको हम क्या कहते हैं? तो हाई टेम्परेचर मापने के लिए आप पायरोमीटर का प्रयोग करेंगे, यानी कि पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि ऊष्मा गतिका का कौन सा नियम यह कहता है कि बिना किसी वाहकारक की सहायता के किसी काम या किसी कम ताप ताप वाली वस्तु से किसी उच्च ताप वाली वस्तु की ऊष्मा स्थानांतरित नहीं की जा सकती है।
तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका दूसरा नियम। और ये नियम कैलोरीमिति का सिद्धांत भी है, मतलब ये इसका विपरीत। कैलोरीमिति का सिद्धांत कहता है कि ऊष्मा अगर स्थानांतरित होगी तो वो अधिक ताप वाली वस्तु से कम ताप वाली वस्तु की ओर होगी, ना कि कम ताप वाली वस्तु से अधिक ताप वाली वस्तु पर। ठीक है, सौर ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? तो आप सभी लोग जानते हैं सौर ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है नाभिकीय संलयन। चौथा ऑप्शन से आपका बिल्कुल करेक्ट है। और सूर्य है आपका स्रोत और उसी में नाभिकीय संलयन की क्रिया होती है। उत्तर प्रदेश में समाज कल्याण विभाग की स्थापना या गठन कब किया गया? तो ये 1955 में किया गया प्यारे दोस्तों। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। भारत में ऑपरेशन फ्लड का कार्यक्रम कब शुरू हुआ? ऑपरेशन फ्लड का संबंध जो है वो दुग्ध उत्पादन से है और ये कब स्टार्ट किया गया? तो आपका सही आंसर हो जाएगा 1970 में, यानी कि दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक समुद्री पत्तन नहीं है, यानी कि एक समुद्री बंदरगाह नहीं है? पारादीप तो है बिल्कुल, हल्दिया भी है, ठीक है, डायमंड हार्बर और धमरा में से आपको पहचानना है अब। तो आपका सही आंसर हो जाएगा option number C, Diamond Harbour. C option आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। डायमंड हार्बर जो है ये कोलकाता सिटी को कहते हैं, ठीक है। धामरा पोर्ट तो उड़ीसा में है, तो ये पोर्ट है, ठीक है। भारत सहायता क्लब की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी? तो किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी? तो सही आंसर हो जाएगा दूसरी पंचवर्षीय योजना। पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। और दूसरी पंचवर्षीय योजना में उद्योगों पर सबसे ज्यादा विकास किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा एक भाग भारत में सेवा क्षेत्र का भाग नहीं है? परिवहन तो सेवा क्षेत्र है, है ना। निर्माण, होटल और रेस्टोरेंट भी है, बीमा भी है, निर्माण नहीं है। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भूमध्य रेखा कहाँ से गुजरती है? जल्दी बताओ, भूमध्य रेखा कहाँ से गुजरती है? ये पृथ्वी के बिल्कुल बीचों बीच से गुजरती है और भूमध्य रेखा पर जो गुरुत्वीय मान होता है वो कम होता है, ध्रुवों पर ज़्यादा होता है, ठीक है। या वजन की बात करें तो भूमध्य रेखा कहाँ से गुजरती है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा केन्या से। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस देश में कुल जनन दर अधिकतम है? जल्दी बताओ किस देश में है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बांग्लादेश। और अभी हाल ही में लेटेस्ट आंकड़े आए जिसमें भारत बांग्लादेश की जो जीडीपी है वो भारत से भी आगे निकल गई, तो इसलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाता है। और बांग्लादेश का जो जनघनत्व है सबसे ज़्यादा है पूरे वर्ल्ड में, ठीक है। 1813 में चौरंगी थिएटर कहाँ पर खोला गया? तो ये जो थिएटर है ना ये कोलकाता में खोला गया था। चौथा ऑप्शन करेक्ट। पर्यावरण शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई? पर्यावरण, एनवायरनमेंट, तो किस भाषा के शब्द से हुई? तो आपका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंच भाषा। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शिक्षा संस्थान कहाँ पर स्थित है? जल्दी बताओ, लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शिक्षा संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ग्वालियर में है, पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ। तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस हम प्रत्येक वर्ष अठारह सॉरी अट्ठाईस फरवरी को मनाते हैं। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इकबाल सम्मान कौन प्रदान करता है? जल्दी बताओ, इकबाल सम्मान कौन सी सरकार प्रदान करती है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश सरकार। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। तो मध्य प्रदेश सरकार प्रदान करती है इकबाल सम्मान। श्रीलंका की राजधानी क्या है? सिंपल और इंपॉर्टेंट। बीजिंग नहीं, चाइना की है। काहिरा नहीं, मिस्र की है। अकरा नहीं भैया, तो कोलंबो। तो श्रीलंका की राजधानी क्या हो जाएगी? कोलंबो। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि जिला पंचायतों एवं नगर निगम निगमों के नियंत्रण में रहने वाले वन क्या कहलाते हैं? तो उन वनों को हम क्या कहते हैं? सामुदायिक वन कहते हैं। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। तो दोस्तों ये थे आपके 37 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि मैंने आज की इस वीडियो में आपको प्रोवाइड करवा दिए। अब मैं आपसे एक क्वेश्चंस पूछ रहा हूँ और उस क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। तो उस क्वेश्चंस, ये रहा आपका क्वेश्चंस के उत्तर प्रदेश में जनजाति शोध एवं प्रशिक्षण संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो इस क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। तो दोस्तों ये था आपका GK का टेस्ट, कैसा लगा तो कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर से बताइएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूं। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।